ठीक है, इसको क्रेडिटर कर लेना। परचेज की मैंने एक परचेज लिख दिया था, क्रेडिटर अब ठीक हो गया। चलिए आगे आते हैं अब क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर आपकी बुक का चार, देखो क्वेश्चन नंबर वन टू हो चुका, टू में एक पार्ट होमवर्क, थ्री बिल्कुल सेम था, नहीं करवाया, नहीं होगा तो मैं बता दूंगा। अब आ जाते हैं फोर्थ पे, इंटरेस्टिंग है। कहता है फ्रॉम द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन आपको गिवन है, the operating cycle assume 360 days करते आए, और कहता है the amount of working capital required. आप साथ के साथ हमें ये भी बताएं कि working capital की कितनी जरूरत पड़ेगी, आपको बताना है। यानी अब देख रहे हो आप working capital requirement जो अगला हमने चैप्टर किया था आपस में एक दूसरे से थोड़ा सा कनेक्ट हो चुका है। तो चलिए कोई बात नहीं, सिंपली निकाल लेंगे, फॉर्मेट वही फॉलो करते हैं। चलिए ये डेट का क्यों बना दिया मैंने, पर्टिकुलर वर्किंग नोट मान लो और डेज मान लो। पहले तो हम working capital निकाल, आ, operating cycle निकाल लेते हैं, फिर देखा जाएगा क्या है। ठीक है, operating cycle के लिए अब देख लेते हैं कौन सा है सर। इसके अंदर भी डब्ल्यू आई पी की बात कर रहा है, तो सबसे पहले रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल का फॉर्मूला मैं लिखता जाता हूं अगेन ताकि आपको याद हो जाए, मुझे तो याद है। अब मैं लिख रहा हूं raw material conversion period, short form फिर दोबारा देखो, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं, पहले मैंने फुल फॉर्म लिख दिया है। Raw material conversion period R M C P average raw material divided by purchase या फिर कंज्यूम, जो भी मिल जाए, इनटू में 365 अकॉर्डिंग टू 360, क्योंकि क्वेश्चन में 360 बोल रहे हैं। तो सर हमारा रॉ मटेरियल एवरेज देखिए कहता है ये सब एवरेज, देखिए एग्जामिनर ने कितना आसान काम कर दिया, सब एवरेज दे दिया। रॉ मटेरियल का दे दिया 2.5 लाख, और इस क्वेश्चन में देखो टोटल परचेज है, टोटल प्रोडक्शन है, total cost of goods sold, total sales है। तो कंजम्पशन कहाँ दे रखा है? अच्छा सबसे ऊपर देखो annual consumption of raw material, यानी कंज्यूम भी क्वेश्चन में दे दिया है इसने। तो हम अब किसकी मदद लेंगे, 15 लाख की।
अब बोलोगे सर यहाँ पे तो परचेज भी लिखा है, ऑब्लिक कंजम्पशन लिखा है, तो प्रायोरिटी कंजम्पशन को दोगे, फिर बाद में परचेज को दोगे आप। प्रायोरिटी बेसिस मैंने वो चीज़ें बता दी, ठीक है ना, दोनों चीज़ें। कई बार ऐसा हो सकता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी मिल जाए आपको, प्रोडक्शन भी मिल जाए, मैंने डब्ल्यू आई पी में बोला है, तो प्रायोरिटी दोगे प्रोडक्शन को, फिर सी ओ जी एस को, ठीक है। अगला W I P, W I P का फॉर्मूला क्या बताया है sir? W I P conversion period का average W I P divided by, पहले मैंने बताया प्रोडक्शन लो, नहीं तो सी ओ जी एस लो। सर क्वेश्चन के अंदर टोटल परचेज हमें चाहिए डब्ल्यू आई पी एवरेज जो है डेढ़ लाख, डिवाइड किससे करें बताइए? डेढ़ लाख का डब्ल्यू आई पी है, डिवाइड किससे, या तो प्रोडक्शन या कन्वर्जन। तो यहाँ पे प्रोडक्शन दे रखा है पच्चीस लाख, और मजे की बात देखो इसमें आपको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी दे रखा है, तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना, पहले प्रोडक्शन का काम होगा, ठीक है, फिर क-, उसमें यूज करेंगे हम। अगला है हमारा एफ जी। सर एफ जी का फॉर्मूला क्या है? एफ जी कन्वर्जन पीरियड का फॉर्मूला है एवरेज। ऊपर देखो, ऊपर का याद रखने का आसान है, ऊपर हमेशा एवरेज रहेगा। एवरेज क्या, जो नाम है उसी का एवरेज। अगर रॉ मटेरियल है तो एवरेज रॉ मटेरियल, डब्ल्यू आई पी है तो average W I P, finish goods है तो average finish goods. Divided by क्या रहता है हमारा, डिपेंड करता है सिचुएशन पे, फिक्स नहीं रहता डिवाइड में। हो सकता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाए, हो सकता है सी ओ जी एस आ जाए, लेकिन यहाँ पे प्रायोरिटी देंगे सी ओ जी एस। अगर सी ओ जी एस नहीं है तब आगे देखेंगे प्रोडक्शन यूज कर सकते हैं लास्ट, वो भी नोट देखे के नहीं दे रखा। तो सर यहाँ पे एफ जी दे रखा है साढ़े तीन लाख और divided by cost of good sold अट्ठाईस लाख इंटू three sixty five, three sixty. अगला आ जाते हैं डेटर, यानी receivable conversion period, average receivable कह लो, डेटर कह लो, डिवाइडेड बाय क्रेडिट क्या आएगा, सेल्स इनटू में थ्री सिक्सटी। तो सर डेटर या रिसीवेबल, अब देखिए एवरेज डेटर आपको दे रखा है, और एवरेज डेटर क्या है यहाँ पे सर, एवरेज डेटर है यहाँ पे थ्री फिफ्टी, एवरेज डेटर है तीन पचास डिवाइडेड बाय हमें क्या चाहिए? क्रेडिट सेल्स। अब क्रेडिट सेल्स नहीं दे रखा हो तो टोटल सेल्स को ही क्या मान लेंगे? कितने रुपए बताइए? छत्तीस लाख। सिंपल सा है। यहां तक एक हेडिंग ऐसे भी लिख सकते हो, जो भी यहां तक टोटल आएगा ये लिख दोगे ग्रॉस operating cycle. इसके बाद माइनस कर दोगे आप रिसीवेबल या सॉरी पेबल, माइनस कर दोगे पेबल या क्रेडिटर, मर्जी आपकी, जो मर्जी लिखिए। इसका फॉर्मूला होगा हमारा एवरेज, बताइए एवरेज क्रेडिटर कितने का है? ढाई लाख डिवाइडेड बाय परचेज लेंगे, कितने हैं? इंटू तीन सौ साठ। चलिए मैंने फॉर्मूला लिख दिया है। बच्चे पूछ रहे हैं कोई व्हाट्सअप, कोई व्हाट्सअप ग्रुप नहीं है, कुछ भी नहीं है, जो है सो एप्लीकेशन पे, एप्लीकेशन पे ही चैट ग्रुप बना हुआ है, आप देखोगे तो आपको आ जाएगा चैट में। चलिए पहले का बताइए क्या आ रहा है? सिक्सटी, दूसरे का ट्वेंटी, तीसरे का फोर्टी फाइव, थर्टी फाइव। देखिए मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा, आप कैलकुलेट कर रहे हैं तो उसी के ऊपर। यहाँ पे आ गया ना ऑपरेटिंग ग्रॉस साइकिल, यहाँ टोटल कर लेंगे पहले। टोटल वन सिक्सटी वन, अब इसका क्या आ गया फिफ्टी सिक्स, इसको माइनस कर देंगे तो आ जाएगा net operating cycle, N O C net operating cycle कितने? वन जीरो। पहले यहां तक कोई दिक्कत, यानी कहने का मतलब है आप बातों को समझिएगा तभी आप working capital जो निकालूंगा फॉर्मूला लिखूंगा समझ पाओगे। इस एक सौ पाँच का मतलब है कि हमें एक सौ पाँच दिन तक अपने पैसे को ब्लॉक करके रखना है। अगर आज आपने सौ रुपए लगाए ना, सौ के दो सौ होंगे, लेकिन एक सौ पाँच दिन के बाद। तो अगर मैं बोलूं एक सौ पाँच, ये क्या है, एक सौ पाँच दिन है। अगर मैं सिंपल सी बात करता हूं, आप महीने का मुझे बत-, आ, मंथ का बताना, उसी से फॉर्मूला आपसे ही बनवाया जाएगा। मान लेते हैं मैंने कहा कि आपके पैसे दस दिन में मिलेंगे, कितने दिन में मिल जाएंगे? दस दिन में मिल जाएंगे। हर दस दिन बाद आपके पैसे मिल जाएंगे। और मैंने बताया कि आपका दस दिन का जो सेल्स है दस दिन के अंदर जो आपका रॉ मटेरियल या सेल्स वॉल्यूम है वो दो लाख है। आपको पैसे दस दिन के बाद मिलेंगे, आपको सेल्स जो है वो कितने का करते हो? दो लाख का। तो आप मुझे बताइए आपको दो लाख रुपए कितने दिन तक ब्लॉक करने होंगे? सिंपल, दस दिन तक आपको क्या करना पड़ेगा? दो लाख रुपए ब्लॉक करके चलना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है सर इसमें? कहता है कि the amount of working capital required, मैं यहीं पे कर देता हूं। फॉर्मूला क्या बनता है पता है? Sales divided by sales divided by net operating cycle. यानी पूरे साल में आपको, क्योंकि ये कितने दिन है, दिन तो निकल रहे हैं लेकिन डेटा तो 360 से इंटू करा है तो पूरे साल के हिसाब से कन्वर्ट कर दिया है। तो पूरे साल में आपको कितने working capital की रिक्वायरमेंट होगा 105 दिन के हिसाब से। तो सिंपल सी बात है सर, सेल्स हमारा कितने का है? 36 लाख डिवाइडेड बाय आपका नेट operating cycle कितना आ गया 100, करिए डिवाइड करके क्या आंसर आता है 34 28, यानी आपका चौंतीस हजार दो सौ पिचासी रुपए का आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगा working capital पूरे साल के ड्यूरेशन में। सेल्स तो इतने का है, सेल्स तो सर ये पूरे साल का है ना। अब पूरे साल में आपको सोलह सोलह लाख था, क्या था, छत्तीस लाख, पूरे साल में छत्तीस लाख चाहिए, लेकिन छत्तीस लाख को 105 दिन के बाद कुछ पार्ट चाहिए, फिर 105 दिन के बाद कुछ और पार्ट चाहिए, यानी मान लेते हैं साल में 300 दिन है तो तीन बार में चाहिए ना, तो उसके हिसाब से हमने डिवाइड कर दिया इसको। तो ये जो working capital requirement है ये पर डे है, एक दिन का आपको working capital चौंतीस हजार दो सौ पिचासी रुपए चाहिए। मैं एक रियल एग्जांपल लेके भी समझाऊंगा इसको। चलिए मैं एक एग्जाम्पल भी ले लेता हूं फिर समझाता हूं। मैं डेज के हिसाब से भी बता दूंगा और 105 दिन के हिसाब से भी बता देंगे, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल देखिए, एक एग्जाम्पल बना लेते हैं। मान लीजिए आपका नेट operating cycle 36 है, नेट operating cycle 36 है, यानी सब काम कर लिया मैंने। यानी आपको आज अगर आप सेल करते हो तो आपको पेमेंट जो मिलेगा वो कब मिलेगा? 36 डेज के बाद। आप बस जवाब देते जाइए, कब मिलेगा? यानी आपको मुझे ये बताना, ईयर में, ईयर में आपको कितनी बार, ईयर में 360 दिन है, आप बताना ईयर में आपको कितनी बार पैसे की जरूरत पड़ेगी। मैं सिंपल सी बात करता हूं, इससे भी छोटा एग्जांपल ले लेते हैं। आपको 2 दिन बाद आपके पैसे मिल जाते हैं, आपको 10 दिन में कितनी बार आपको पैसे की मिलेंगे, कितनी बार मिलेंगे? 5 बार मिलेंगे, क्योंकि 10 दिन का हमने टारगेट लिया है, पहले 2 दिन में मिलेंगे, फिर 2 दिन में मिलेंगे, फिर 2 दिन में, इस तरीके से 5 बार मिलेंगे। ऐसे मैंने कहा कि आपको 36 दिन बाद पैसे मिल जाते हैं, और साल में कितने दिन है? 360। साल में कितने दिन है? तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि आपको साल में कितनी बारी पैसे मिलेंगे, यहां पे 5 बताया, तो यहां पे मैं पूछूँ नंबर ऑफ, यानी कितनी बार आपको पैसे मिलेगा, तो सिंपल सा जवाब है 360 डिवाइडेड बाय क्या करोगे, यानी बोलोगे सर साल में मुझे 10 बार पैसे मिलेंगे, 10 बार मिलेंगे ना साल में पैसे। और मान लेते हैं पूरे साल का आपका सेल्स मान लेते हैं 36 लाख है, पूरे साल का सेल्स किसके? हाँ बिठा दो उसे, बैठ जाओ बैठ जाओ। अभी आनंद को कर दिया इन्फॉर्म आपने, यहाँ बैठ जाइए, अभी आनंद आएंगे तो फिर बता देंगे। बाहर ही रुकोगे या फिर ऊपर वेट करना है? तो बात हो गई आनंद सर से आपके? अच्छा अच्छा, नहीं बैठना है तो वेट कर लीजिए आप, ठीक है। मुझे बताइए 36 लाख रुपए पूरे साल में चाहिए, मुझे सिंपल लॉजिकली बात करिएगा, पहले मेरा पहले वाले पॉइंट का डाउट दे दीजिए। मैंने कहा सर यहाँ पे 36 दिन का नेट operating cycle है, 360 दिन है, तो 36 और 360 की अगर हम बात करते हैं तो आपने बोला सर साल में आपके पास 10 बार पैसे आएंगे, साल में कितनी बार आएंगे पैसे? और आप पूरे साल में सेल्स कितना कर रहे हो? 36 लाख रुपए का कर रहे हो सेल्स, तो 36 लाख का कर रहे हो तो ये 36 लाख एक ही बार में मिलेगा, 10 टुकड़ों में मिलेगा? क्योंकि 10 बार 10 आपने कहा साल में 10 बार पैसे रिसीव करोगे, यही बोला आपने। पूरे साल का सेल्स 36 लाख है, तो आप क्या 10 बार 36 36 लाख रिसीव करोगे? नहीं, यानी आप रिसीव जो करोगे ना वो करोगे आप 36 लाख डिवाइडेड बाय 10, हर बार आपको 360 यानी 360 360 मिलेगा। 360 ही आएगा ना, छत्तीस हजार या छत्तीस, तीन लाख साठ हजार, हर बार आपको तीन साठ मिलेगा। अगर मैं यही चीज पूछूं, बताओ एक दिन में आपको कितने की working capital की रिक्वायरमेंट है, तो सर ये जो तीन साठ की रिक्वायरमेंट है ना वो छत्तीस दिनों में है, समझ रहे हो? तो अगर एक दिन का पूछूं तो आप बोलोगे सर थ्री सिक्सटी और इसको फिर से छत्तीस से डिवाइड कर देते हैं, तो एक दिन में आपको working capital की रिक्वायरमेंट होगी। एक दिन में working capital की रिक्वायरमेंट दस हजार, तीन सौ साठ से अगर दस हजार को मल्टीप्लाई करोगे तो वही हमारा छत्तीस लाख आ जाएगा। समझ रहे हो बात को? यानी एक साइकिल में कितना जरूरत पड़ेगा, तो वो जवाब है ये। साइकिल तो हमारा छत्तीस दिन का है, एक साइकिल में कितने रिक्वायरमेंट होगी और पर डे कित क्या रिक्वायरमेंट होगा। सेम पीछे वाले क्वेश्चन में मैंने फॉर्मूला बनाया नहीं है, आप सबने बोला कि ये होगा, फॉर्मूला बनाया नहीं है। फॉर्मूला अगर अब मैं नंबर ऑफ operating cycle का फॉर्मूला आपके लिए ड्राइव करना चाहूं तो आप खुद कर लोगे। नंबर ऑफ operating cycle का फॉर्मूला क्या होगा sir? Number of operating cycle का होगा number of total days year में, year days divided by net operating, यही तो करा है सर, पूरे साल में तीन सौ साठ दिन और डिवाइडेड बाय छत्तीस नेट operating cycle था। अगर आप working capital की बात कर रहे हैं तो working capital का क्या फॉर्मूला बन गया आपका सर? working capital अगर साइकिल की बात कर रहे हो तो आपने बोला सर सेल्स रखो और डिवाइडेड बाय साइकिल की बात कर रहे हो तो आप रखो number of operating, number of operating cycle. अगर पूरे साइकिल की बात करो, दिन की बात कर रहे हो तो पता है क्या आ जाएगा यहाँ पे? अगर एक दिन की पूछ रहे हो तो क्या कर देंगे, डिवाइडेड बाय नंबर की बात नहीं करेंगे हम। क्या हमारा operating cycle कैसे निकाला दिन का हमने, डिवाइडेड बाय, यानी जो हमारा एक आया उसको हमने डिवाइड कर दिया किससे। पहले ये दो फॉर्मूला आप पहले अंडरस्टैंड करिए, फिर मैं पीछे वाले क्वेश्चन को यहीं पे करके दिखाऊंगा। पहले ये दो फॉर्मूला बताइए, किसी को कोई डाउट है? ये आपने ही बनाया बेसिकली, इस फॉर्मूले को बताइए, किसी को डाउट है इसमें? Number of operating cycle, number of operating cycle का मतलब क्या हुआ? थ्योरी पूछा जाएगा अभी सिर्फ इसलिए मैं समझा रहा हूं। What is the meaning of number of operating cycle, blank हो जाओगे पेपर में। पता तो है लेकिन लिखे क्या, आता है लेकिन लिखे क्या। तो नंबर ऑफ operating cycle वो साइकिल होता है कि आपको how many time आप अमाउंट रिसीव करोगे।
कितनी बार आप क्या करोगे, रिसीव करोगे, कितनी बार आपका पैसे सर्कल फ्लो होगा आपका पूरे इसके अंदर। तो नंबर ऑफ operating cycle ये निकाल लिया, फॉर्मूला हो गया कितने दिन है divided by net NOC, net operating cycle. Working capital का भी डेफिनेशन आएगा जब थ्योरी वाले पार्ट पे आएँगे तो हम। working capital क्या होता है, जो हमें रिक्वायर्ड होता है अपने day, day to day business की एक्टिविटी करने के लिए, उसे क्या बोलते हैं, working capital. यहाँ तक कोई दिक्कत? अब सर पीछे वाले क्वेश्चन में क्या पूछा था, मैं इसको हटा देता हूँ क्योंकि आपने ऐसे समझा है तो मैं इसी तरीके से लेके चल रहा हूँ, इसको हटा देता हूँ। मैंने एनओसी लिखा, शायद दिक्कत हो आपको। मेरे इस वाले क्वेश्चन के अंदर, इस वाले क्वेश्चन के अंदर मेरे number of operating, net operating cycle पता है हमें जी, पता है नेट operating cycle हमें। नेट operating cycle के बाद हमें पूछा गया working capital requirement, तो हमें working capital अगर रिक्वायरमेंट पूछा गया तो सबसे पहले तो हमें निकालना पड़ेगा क्या, उसके बाद हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे किससे, सेल से, आ जाएगा हमारा। तो सेम यहां पे भी यही कर दें, नंबर ऑफ operating cycle क्या करोगे सर, 360 डिवाइडेड बाय कितने, 100, सर क्या आता है यहां पे 3.42। अगर हम working capital की बात करें तो अब क्या करोगे working capital में बताओ, सेल्स 36 लाख डिवाइडेड बाय 3.42, बताइए दस लाख, दस लाख बावन हजार छह सौ इकतीस, ये आ गया। अगर आप बोलना चाहते हो कि सर डेज का बता दो आप, तो इसको डिवाइड किससे कर देंगे, 105 से। समझ में आई बात आपको? इसको डिवाइड किससे कर देंगे हम, जो भी अमाउंट आ रहा हो 5 से डिवाइड कर देंगे। पहले बताओ कोई दिक्कत? डिवाइड वाइड देखो आप ही कर रहे हो, जिन बच्चों का हो सकता है मे बी कोई बच्चा डिवाइड में गड़बड़ी करते तो डिवाइड का तो हाँ, तो डिवाइड वाइड आप ही कर रहे हो तो वो चीज़ आप देख लो। क्लियर है? कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब यहाँ पे एक समस्या ये है, एक पॉइंट यहाँ पे ये है कि सर ये working capital तो आपने कॉस्ट पे निकाला था, समझना बात को, working capital तो कॉस्ट में, सेल्स तो इंक्लूडिंग प्रॉफिट होता है, और जो सेल्स प्रॉफिट होता है तो प्रॉफिट की थोड़ी ना रिक्वायरमेंट होती है हमें, प्रॉफिट का हमें कोई रिक्वायरमेंट नहीं होता, प्रॉफिट का कोई रिक्वायरमेंट होता ही नहीं है। तो यहां पे तो सेल्स पे निकाला है, तो एक working capital आप सेल्स बेसिस पे नहीं निकाल सकते, कॉस्ट बेसिस पे भी निकाल सकते हो। दो आंसर हो सकते हैं इसके। ये मैंने निकाला working capital किसके बेसिस पे, एक कॉस्ट के बेसिस पे हो सकता है। सर कॉस्ट के बेसिस की अगर हम बात करें तो यहां पे हमारा टोटल कॉस्ट क्या है, हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ये रहा, कितने कॉस्ट ऑफ सेल्स दे रखा है, हाँ ये रहा 30 लाख। कॉस्ट ऑफ सेल्स क्या दे रखा है हमें, तो हम 30 लाख पे भी working capital, तो उस सिचुएशन में हमारा आंसर क्या आएगा, 30 लाख पे निकाले तो working capital is equal to 30 lakh divided by 3 point क्या आ रहा है बताओ, eight double seven one ninety two. यानी अगर मैं बस ये बताना चाहता हूं, एग्जाम में आपको किसी तरीके का सिचुएशन आ सकता है सर, अगर सेल्स दे रखा है तो आप वहां पे ये कह के मत रुक जाना कि कॉस्ट पता ही नहीं था तो हम working capital कैसे निकाले, सेल्स पे निकाल दो। अगर आपको कॉस्ट और सेल्स दोनों दे रखा है तो दोनों निकालना है, दोनों निकालो, लेकिन प्रायोरिटी आप इसको देना कॉस्ट वाले को, क्योंकि हम पीछे जितने भी क्वेश्चन हमने एस्टिमेटेड working capital के किए हैं किसको प्रायोरिटी दिया है, कॉस्ट को दिया, ठीक है ना। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 4। अब जिसका डाउट है एक बार पूछ सकते हैं। 360 डिवाइडेड बाय 36 क्यों लिया, कि नंबर ऑफ operating cycle निकालने के लिए कि नंबर ऑफ operating cycle कितने होंगे, और वो एग्जाम्पल लिया था मैंने। चैट में एक बार बता दीजिए क्या डाउट है, नोट करेंगे आप। क्वेश्चन नंबर 5, 6, एक बार क्वेश्चन मैं 6 बस समझा देता हूं ताकि आपको पता चल जाए। अब देखो एग्जामिनर ने यहाँ क्या पूछ लिया, जो मैं इतनी देर से समझाने की कोशिश कर रहा हूं ना, एग्जामिनर ने ये पूछ लिया है। अब जैसे एग्जामिनर ने पूछा नेट operating cycle आता है जी, number of operating cycle year ये क्या पूछ लिया, वही चीज तो मैं समझा रहा था आपको कि नंबर ऑफ operating cycle कैसे, जो नेट operating cycle आएगा हमें उसे ईयर से डिवाइड कर देना है, मतलब ईयर डिवाइडेड बाय नेट, तो यहाँ पे नंबर भी निकल जाएगा। उसके बाद working capital, यानी अगर एग्जामिनर working capital सिर्फ पूछता है ऑटोमेटिकली आपको ये भी निकालना पड़ेगा और ये भी निकालना पड़ेगा। अभी जो क्वेश्चन करवाया था बिल्कुल सेम है, सारी चीजें आपको इन्फॉर्मेशन गिवन है। यहाँ पे आप देख लो टोटल कॉस्ट ऑफ सेल्स दे रखा है, तो इसको प्रायोरिटी लेके हम working capital निकाल लेंगे, हो जाएगा ये भी।
ठीक है ना, बहुत सारी चीजें आपको दे रखा होगा, बस आपके क्वेश्चन इसमें दे रखे हैं कितने, छह। तो ये चैप्टर होता है खत्म। अब डाउट लेंगे। देखो चार मैंने कर दिया, पांचवा क्वेश्चन बहुत सिंपल है, how many operating cycle do have in the year. फिर से पूछ लिया कितने नंबर ऑफ operating cycle होगा, तो नंबर ऑफ operating cycle का फिर से मैं अगर फॉर्मूला लिखूं तो क्या होगा sir, number of operating cycle, number of या डेज इन ईयर। सर वैसे 365 होता है, क्वेश्चन कुछ ना बोले, अगर क्वेश्चन बोल दे तो वही मानना होगा, डिवाइडेड बाय नेट ऑपरेटिंग, ये पूरे साल का निकलता है, ठीक है ना। चलिए फटाफट नोट कर लीजिए अब जिसके डाउट है। आज मैं पीडीएफ डाल दूँगा, टोटल छः क्वेश्चन है और ये छः क्वेश्चन ही आपका रहेगा इसमें, फिर अगले टॉपिक पे हम चलेंगे और प्रैक्टिस के लिए अलग से क्वेश्चन दे दूँगा मैं। अभी ये करा था ना हमने, ठीक है चलिए अब डाउट ले ले।